सुजानपुर में सुप्रीम कोट से राफल मुद्दे पर मोधी सरकार को क्लीन चिट मिलने पर धरना पड़शन कर राहुल गांधी का पुदला जलाये गया जिसमें सुजानपुर की जनता ने बढ़ चट कर हिस्सा लिया भाजपा, बदा दिकारियों का कहना है कि कॉंग्रे जिसमें सुजानपुर की जनता ने बढ़ चट कर हिस्सा लिया भाजपा पता दिकारियों का कहना है कि कॉंग्रेस ने राफल समझोते पर जूटी ब्यान बाज़ी कर जनता को और देश को गुम्रा किया है राज़ंदर राना बताएं कि जब उन्होंने सुजानपुर में जनता के सामने राफल सोदे को मोधी सिरकार का गोटाला करार दिया था लेकिन सुप्रिम कोट से मोधी को मोधी सिरकार को राफल सोदे में क्लीन चिट मिलने पर कॉंग्रेस पार्टी ब सुजानपुर का बि अधिकारियों का कहना है कि राजंदर रानक को सुजानपूर और हिमाचल की जंता से लिखित रूप से माफि मांगनी चाही क्योंकि उन्होंने चुनाबों के दुरान राफिल सोदे को घोटाला करा दिया था। बिरेंदर ठाकूर पूर्व मंडल अधियक्ष कैप्टन रंजीत सिंक, परदेश कारेकारनी सदस्य, बिरेंदर ठाकूर रमेश कांग्रा पीटीय परधान, चिला परशत, चेर्मन राकेश ठाकूर सुक्तेप ठाकूर, महामंत्री अनिल शामा पवन शर्मा, मीडिया परभार वो राफेल, मैं जिस तरह से राहूल गांधी को सुप्रीम कोर्ट से पठकार लगी, और इस देश की सस्पी परधान मंत्री स्री नरेंदर मोदी जी को, जो कि लोकसभा के चुनाबों में, इस देश की जनता ने, राहूल गांधी जी जो कहते थे, इस देश का चौकिजार चौर है, जनता ने कहा कि इस देश का परधान मंत्री चौर नहीं, कॉंग्रेस पार्टी चौर है, जिसना 70 परस तक हमारे जो सीमाओं की रक्षा करते थे, हमारे प्रहरी, हमारे सैनिक उनके साथ छल किया, उनको सराकी सुविधा उपलद नहीं करवाई, जो हमारे देश के सरकार के हमारे प्रधान मंत्री के पक्स में बहुत बड़ा कारिक्राफ यहां पे निर्ने दिया है, उसके लिए भी मैं माने सुप्रिम कोर्ट का, देश की जनता का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं, जिना ने इतना बड़ा दुर्स्पिचार होने के बावजूद भी इतना बड़ा जन्मत माने मोदी जी को दिया, इसके लिए मैं देश की जनता को बहुत-बहुत बदाई